सरगुजा में इन दिनों खदान एवं प्लांट खुलने का विरोध जोरों पर है। एक ओर जहां सीतापुर विधानसभा क्षेत्र के बतौली ब्लॉक के चिरगा में एल्युमिनियम रिफाइनरी प्लांट का विरोध हो रहा है, तो वहीं दूसरी ओर अम्बिकापुर विधानसभा क्षेत्र के उदयपुर ब्लॉक के साल्हि में अडानी का विरोध जोरों पर है। दोनों ही स्थानों पर आम नागरिक, ग्रामीणजन अपनी जमीन खदान एवं प्लांट के लिए देने को तैयार नहीं है, लेकिन दोनों ही स्थानों पर जिला प्रशासन खदान कंपनी और प्लांट के एजेंट की तरह काम कर रही है। आमजनों की सुनवाई कहीं नहीं है, उन्हें धमकाया जा रहा है, उन्हें डराया जा रहा है। साल्हि निवासी राम अवतार पोरते ने बताया कि 7 सितंबर को जब साल्हि एवं अन्य ग्राम के ग्रामीण खदान खुलने का विरोध में ज्ञापन सौंपने पदयात्रा कर उदयपुर जाने वाले थे, तभी उदयपुर तहसीलदार दल बल के साथ मौके पर पहुंचे और कहा कि तुम लोग क्यों खदान का विरोध कर रहे हो, नहीं मानोगे तो पहले 500 और फिर हजारों फोर्स आएगी, तुम लोग कुछ नहीं कर पाओगे। सुनिए राम अवतार ने क्या कहा।
थाना के प्रभारी मन आए रहीन, पटवारी तहसीलदार भी ऐसे आए रही हाँ। कि कहत रही कि भाई क्यों रोक रहे हो तुम वो के ईसन ये खदान ला क्यों रोक रहे हो? तो हमन कहें कि नहीं जी, थोड़ा सा हमला पता नहीं है मोजा क्या राशि दे थे का करत है, लेकिन ते मला कहबे नहीं कहे, वो मला पूछथन तो नहीं बताएं, अदानी के मला बोले के कर देखें तबो नहीं बताएं। और हमन बाँचे हन तेमन का कहा थन कि हमार दादी पुरखा बघवा कूदे के और बेगारी करके राखिस, नाती ले छा नाती पुती जही कह के अब रख दही से तेकर चलते कि हमन नहीं के नहीं खुले then, इसे हमन मतलब नहीं ले हन तेमन कहा थन। और ओमन ला कले कले कस लेके हमन ला डरवावा थे कि नहीं फोर्स लान के पिटवाएंगे, इतना भरेंगे। आज तहसीलदार बोल दिया कि नहीं आएगा फोर्स 500 तकर 10,000 आएगा, तुमन का करोगे, ऐसे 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 तहसीलदार बोल दिया।
यही नहीं, साल्हि निवासी कमलाबाई ने बताया कि हम कोयला खदान नहीं खुलने देंगे। कलेक्टर आए थे तो बोल कर गए यहाँ खदान नहीं खुलेगा, लेकिन एसडीएम कहते हैं यह सब सरकारी जमीन है, आप लोग खदान का विरोध नहीं कर सकते। आप भी सुनिए क्या कह रही है कमलाबाई।
हमें डीलिंग करत हैं तेका बा कोयला खदान खुलत है तेका बा विरोध करत हन। हमला ये रेलवे हर ऐसे घइन हमला ठगी से कलेक्टर भी आए के कही से कि नहीं साल ही में कुछ नहीं, कुछ नहीं खुले इसे कही से। तेकर, तेकर कल ईसान एस डी एम आए रही, एस डी एम कही कि सालिक मन से काबा विरोध करत है, इसे कहीं सरकार के जमीन है, इसे बोली से पंचायत भवन में तो हम नहीं दे चाहत हन। हम खदान ला, हमला पैसा नहीं चाहिए, हमला जमीन के पलटा जमीन चाहिए।
लोगों में अडानी का खदान को लेकर असंतोष है। लोग कहते हैं केते बासेन में जब अधिग्रहण हुआ तमाम तरह के वायदे किए गए, अब तक कई वायदे पूरे नहीं हुए हैं। हम वहां के लोगों को देख रहे हैं कितना परेशान है, हम अपनी जमीन नहीं देंगे।
केते बासन में खदान खुली एमे देखा था आज हो जग के आदमी मला खुद हमरो जमीन गई सो में बड़ा परेशानी हमला हुआ थे। हम ऐसे करते करते हम सारा चीज़ों में बोलल गई कि मैं जे उम्र में आते जाएगा उसको नौकरी दूंगा, मैं सारा चीज़ इसी जगह का गाड़ी भाई जिसका गाड़ी है उसको मैंने वहाँ कहीं काम करने के लिए कोई गाड़ी को वहाँ मैं लगाऊंगा, या कोई कुछ काम नहीं। कई ठे आश्वासन दे के हमरा झूठ करके कई ठे प्रलोभन दिखाए के ये जगह के आदमी मला मने भोले भाले आदमी जग के हमन हमला कहीं के आता ना पता, पढ़ल लिखल, हमर खेती किसानी और जंगल के डोरी मुहा ये खुकड़ी पुटू हमर जंगल में हमला जड़ी बूटी मिल जाते, कहीं जर बुखार आवत रही तो कहीं वहाँ हमरा जड़ी बूटी मिलते, ओला लाइन के हमन खाई देथन तो हमला अस्पताल जाने नहीं पड़े।
फिलहाल हरिहरपुर, फतेहपुर, साल्हि एवं घाटबर्रा के लोग में काफी असंतोष है। सरकार और खदान दोनों को लेकर काफी विरोध है, लेकिन प्रशासन की ओर से मरहम लगाना छोड़ धमकियां दी जा रही है, जो ग्रामीणों के मन में अपना सब कुछ लुट जाने का डर उत्पन्न कर रहा है।
डोरी महुआ हवे हमर जंगल में, लोरिया टोरिया सब मुखारी पान तो अदानी हर कोड़ के ले जाए बर करत है तो हम नहीं दियान कहा थन तेकर बदले। यही महादेव छुछल जगला अभी डीलिंग करे लइन जेमन देहिन हन तेमन केला तो हम दो नहीं देहन कहा थन हमर ला।
हाँ।
तो जितना देहिन है तितना भेला आधरे आधार कोड़ के ले जाही और हमार जमीन मन में दो हम नहीं रेंगे दियन और न हम दियन नहीं।
अदानी ला हम नहीं कोड़े देन हमर जमीन मन ला ऐसे कहत हन। हाँ तो मन ले धाइन है ते मन केला कोड़ कोड़ के ले जइहा, हमन नहीं ले हन ते मन के मन ला बच दिया कहथन।
अच्छा, मैंने जमन दहीन है तमन दहीन है तुमन नहीं दा।
हो उसने तो कथन ता। कहाँ? हो। हाँ, नहीं, नहीं दियन काबर की फिर कहाँ ला गाय गाय होबो दे देबो ता हम।
पूर्वजों के द्वारा अर्जित जल, जंगल, जमीन के चले जाने का डर ग्रामीणों में व्याप्त है और यही कारण है कि लोग अब राज्यपाल, मुख्यमंत्री एवं अपने विधायक, प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री को पत्र लिखकर मामले की संज्ञान लेकर खदान को जमीन न देने की मांग कर रहे हैं।
तो खदान हर हमर गांव ला लेहे बर करत हे तो हमन नहीं दियन कही के। हमें साल्हि ला
कौन गांव ला लेहे बर करत?
तो तुहीच मन नहीं देता कि और झन नहीं देता?
हमीच मन नहीं देहा थन और आधा तो दे देहिन है तेमन के ला ले लेही और हमर रे सब जंग, जंगल है झाड़ है नदी नरवा हम नहीं देहा थन। ओ देहिन देहिन है तेमन अपन पट्टादार जमीन ला देहिन है ओतरा ला ले ले कि कहीं करे। पैसा देही तो हमन पैसा ला का करबो? हमन जंगल में खुखड़ी पुटू लोरथन डोरी महुआ चार तेंदू सब जात लोरथन। वो जात लोरिया हमन पाबो थोड़ी। न पान न पुखारी न लकड़ी न झुरी कुछ नहीं पान।
इसमें मामला ये है कि जो पूर्व में खन-, खदान जो संचालित है आपके सामने परसा के बासेन, उसमें हमने शर्त उन-, 29 बिंदु का रखा था, जिसका पालन इन्होंने नहीं किया। उसके विरोध में मैंने हम लोग, अ, पहले किए कि ये मैंने वो उस खदान को हम देख चुके हैं, ये गलत ढंग से लोग, अ, कंपनी वाले काम लेते हैं, इसलिए परसा खदान जो लगा हुआ खदान है वो मैंने परसा कोल ब्लॉक, जिसमें साल्हि, हरिहरपुर, ए, फतेहपुर, घाटबर्रा, ये सरगुजा जिला के अंदर गांव है, ये मैंने अधिग्रहण होने जा रहा है।
आए हैं कंप-, अदानी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का विरोध करने के लिए। यहाँ जो है कि सेकंड सेक्टर परसा कोल्स माइंस चालू करने जा रही है, जिसमें ग्राम बिना ग्राम सभा फर्जी तरीका से इन्होंने ग्राम सभा पास करवा करके उन्होंने काम को भी चालू कर रहे हैं, ताकि प्रत्येक व्यक्तियों को इन्होंने मुआवजा भी वितरण नहीं कर पाया है और जिसका ज़मीन है उसको भी क्या है कि क्लियर नहीं कर पाया है। इसके लिए विरोध कर रहे हैं कि अभी जब तक कोर्ट में अभी जो आवेदन लगाए हैं, कोर्ट का फैसला आने तक का इनका काम को बंद करवाना चाहते हैं ताकि बंद रहे काम।
वहीं अधिग्रहण के मामले में स्वयं स्वास्थ्य एवं पंचायत मंत्री टी एस सिंहदेव मीडिया से चर्चा के दौरान कई बार कह चुके हैं कि हमेशा से मैं गांव वालों का जो भी स्टैंड होता है उसके साथ खड़ा रहता हूं। अभी हाल ही में 4 सितंबर को मीडिया से चर्चा के दौरान उन्होंने बतौली के चिरगा में एल्युमिनियम रिफाइनरी प्लांट के स्थापना को लेकर कहा कि मैं ग्रामीणों के मांग के साथ हूं।
मैं गांव वालों के साथ हूं। मेरे पास आज तक कोई वहां के गांव वाले आके मेरे से किसी ने बात नहीं की है, तो मैं उनकी राय या उनकी मंशा नहीं जानता और अमूमन मैं कभी दखल भी नहीं करता किसी भी मामले में जब तक कि क्षेत्र के लोग, उस गांव के लोग आके अपनी बात नहीं रखते। तो अभी तक जो भी वो पहल कर रहे हैं अपने तही कर रहे हैं। मेरे पास आज तक कोई गांव वाले नहीं आए, लेकिन वो आए या नहीं आए, जब जैसा गांव वाले चाहेंगे वैसा ही होना चाहिए।
अब देखना यह है कि पिछले काफी दिनों से जो विरोध उदयपुर क्षेत्र में अडानी के खदान हेतु जमीन अधिग्रहण को लेकर चल रही है वह किस करवट बैठेगी, या वास्तव में जैसा आरोप तहसीलदार एवं एसडीएम पर ग्रामीणों ने लगाया है क्या ठीक वैसा ही प्रशासन करेगी? 500 हजार की संख्या में फोर्स बुलाकर अधिग्रहण होगा, यह तो आने वाला समय बताएगा। फिलहाल लोगों का कहना है कि हमें कुछ भी नहीं बताया गया, क्यों और कैसे अधिग्रहण होगा, हमें क्या मिलेगा, कोई जानकारी नहीं है।